Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप ए से लेकर जेड तक सभी stock की डिटेल Analysis पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम Alembic Pharma कंपनी की डिटेल Analysis करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी के शेयर प्राइस छः सौ चौवन रुपये और एक दिन में पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट की गिरावट देखने को मिली। पाँच दिन में अट्ठारह परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। एक महीनों में पाँच परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले छः महीनों में ऑलमोस्ट दस परसेंट की गिरावट देखने को मिली। एक साल में सोलह परसेंट की गिरावट देखने को मिली। पिछले पाँच सालों में सत्ताईस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, इस stock में एक हज़ार रुपये से कंटिन्यूस गिरावट देखने को मिली और ये stock अभी छः सौ चौवन रुपये देखने को मिला है। मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो मैक्सिमम तेरह सौ छः परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। तो क्या इस कंपनी के शेयर को हमें खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसा कि यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है manufacturing and marketing of pharma products and formulation of active pharma, यानी कंपनी का मेन बिजनेस फार्मा सेक्टर से है। मार्केट कैपिटलाइजेशन बारह हज़ार नौ सौ करोड़ का है। Stock का लो पाँच सौ चालीस रुपये, stock का हाई आठ सौ पचास रुपये। Stock के पी की बात करें तैंतालीस पॉइंट पाँच है, बुक वैल्यू दो सौ छियासठ रुपये और ये कंपनी ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट का डिविडेंड भी दे रही है। आर ओ सी दस परसेंट से ग्यारह परसेंट देखने को मिला। रिटर्न ऑन इक्विटी दस परसेंट है। फेस वैल्यू दो रुपये की है। इंट्रिंसिक वैल्यू पाँच सौ तीस रुपये। पी की बात करें इंडस्ट्रीज़ की जो कि अट्ठाईस पॉइंट पाँच है। यहाँ बात करें प्रमोटर होल्डिंग 69 परसेंट हमें देखने को मिली है, यानी कंपनी के प्रमोटर्स ने कोई भी स्टेक्स यहाँ पे नहीं बेचा है। डेप्ट इक्विटी काफ़ी कम है पॉइंट वन फोर, और डेप्ट की बात करें तो 717 करोड़ का डेप्ट है, यानी प्लेस्ड कोई भी शेयर्स नहीं है। एफ आई एस के पास 5.32 परसेंट के स्टेक्स है, जिन्होंने जिसमें से ऑलमोस्ट एफ आई एस ने पॉइंट सिक्स टू परसेंट का स्टेक यहाँ पे सेल किया है। डी I S holding यहाँ पे 12.6 हमें देखने को मिली और डी I S ने यहाँ पे माल खरीदा है पॉइंट फोर जीरो परसेंट का। यहाँ बात करें कंपनी के quarter on quarter basis result की, तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कंपनी को इस क्वार्टर जून क्वार्टर में यहाँ पे लॉस देखने को मिला पॉइंट सिक्स सिक्स करोड़ का। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस में प्रॉफिट में काफ़ी गिरावट देखने को मिली। 1150 करोड़ का प्रॉफिट था जो कि 521 करोड़, देन अभी ऑलमोस्ट 300 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला है। जब भी प्रॉफिट में डाउन होता है तो यहाँ पे stock में भी डाउन हमें देखने को मिलता है।
रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के रिजर्व्स ऑलमोस्ट बढ़ते हुए देखने को मिले। इसी के साथ साथ यहाँ पे कंपनी का रिजर्व के साथ बोरोइंग भी बढ़ते हुए देखने को मिला, यानी रिजर्व्स 5000 से 5200 करोड़ देखने को मिला और बोरोइंग्स 580 करोड़ से 700 करोड़ देखने को मिला, जो कि ऑलमोस्ट 200 करोड़ से बढ़ चुका है। यहाँ बात करें प्रमोटर होल्डिंग की तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास 69 परसेंट के स्टेक्स हैं, एफआईएस के पास 5 परसेंट के स्टेक्स हैं और डीआईएस के पास 12 परसेंट के स्टेक्स हैं और पब्लिक के पास यहाँ पे 12.52 परसेंट के स्टेक्स देखने को मिले, यानी कंपनी के प्रमोटर्स ने कोई भी शेयर्स यहाँ पे बेचे नहीं हैं। बीएसई पर इस stock के एनालिसिस करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हो इस कंपनी ने कब डिविडेंड दिया है, तो आप देख सकते हो हाल में ही कंपनी ने दस रुपये पर share dividend दिया है। बोनस की बात करें तो कंपनी ने कोई भी यहाँ पे बोनस नहीं दिया है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को हमें खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? जी दोस्तों, अगर आपके पोर्टफोलियो में इस कंपनी के शेयर हैं तो आपको थोड़ा पेशेंस रखना चाहिए, क्योंकि कंपनी पे ज़्यादा डेप्ट नहीं है। इससे पहले भी कंपनी में काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी। 2015 में सात सौ बावन रुपये का stock हमें चार सौ रुपये तक देखने को मिला। देन अगेन काफ़ी शानदार तेज़ी देखने को मिली। तो गिरावट होती है, बट अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए पेशेंस रखते हो तो काफ़ी अच्छा भी रिटर्न आपको मिलता है। तो क्या आपके पोर्टफोलियो में इस कंपनी के शेयर है? नीचे comment कीजिए। Thank you दोस्तों।